नमस्कार दोस्तों, खबर टीवी में मैं मनोज सिन्हा आपका स्वागत करता हूं। आज है सुपर संडे और दिल्ली और meerut आज दो ऐसे इतिहास बने हैं जहां पर लोगों की पूरी दिलचस्पी रही है और पूरा दिन मीडिया में यह चर्चा हुई कि दिल्ली में क्या हो रहा है और meerut में क्या हो रहा है। सबसे पहले बात करते हैं meerut से, जहां चुनावी शंखनाद करने स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे और उनके साथ उनकी पूरी यूपी की टीम थी। मुख्यमंत्री योगी उनके साथ थे और जो मंच पर जो दिखे meerut के जो प्रत्याशी हैं भारतीय जनता पार्टी के अरुण गोविल और जो एनडीए के साथी बने हैं ओपी राजभर, संजय निषाद और तमाम अन-, अनुप्रिया पटेल, सारे लोग मौजूद थे। यह दिखाने की कोशिश की गई कि जयंत जो चौधरी जो अभी शामिल हुए हैं एनडीए में, उनके पिता स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देकर जो आज कार्य किया गया है, आज उसी के गौरव कथा के रूप में आज इस मंच को सजाया गया और लोगों को संबोधित करते हुए स्वयं प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जयंत चौधरी जो मेरे छोटे भाई हैं, उनको कई बार अपमान सहना पड़ा और उनके महान पिता चौधरी चरण सिंह को भी जो उचित सम्मान मिलना चाहिए था वह कांग्रेस और उनके सहयोगियों ने नहीं दिया। लेकिन हमने आज, आज उनके लिए जो गौरव है, जो उन्होंने किसान के लिए किया है, उसका आज समुचित हम लोग गौरव गाथा कर रहे हैं और हम लोग खुद को भी गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। जाटलैंड को साधने के लिए आज जो meerut में रैली की गई, उसके बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैंने पिछले दो चुनावों को भी यहीं से शुरुआत की थी, इसलिए meerut से मेरा एक खास रिश्ता है। उन्होंने यह भी कहा कि हम दो चीज़ों के लिए आज चुनाव में जाने जाएंगे 2024 के लिए, वह है कि विकसित भारत और विश्व में तीसरी आर्थिक शक्ति बनने के लिए भारत को भारतीय जनता पार्टी चुनाव में विजयी बनाए, ताकि हम लोग दुनिया में आज जो आर्थिक शक्ति है वो और ज़्यादा विकास कर सकें। उन्होंने यह महसूस करते हुए कहा कि लाल किला से मैंने कहा था कि यही समय है, सही समय है और भारतीय जनता पार्टी आज आपके लिए जो कार्य, जो गारंटी दे रही है वो कोई दूसरी पार्टी नहीं दे सकती है, क्योंकि वो भ्रष्टाचार में डूबे हुए हैं और उन्हें परिवारवाद से ही फुर्सत नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने किसानों के लिए, नवयुवकों के लिए, महिलाओं के लिए जो कार्य किया है, किसानों के लिए जो कार्य किया है, वो कोई दूसरा नहीं कर सकता है और इसके लिए एक प्रमाण की ज़रूरत नहीं है। आप कहीं भी जाके देख सकते हैं कि हमने जो विकास किया है वो सबसे अलग है और उसमें हमारा कोई रोल नहीं है, कोई निष्पक्षता हमने किसी के लिए नहीं की है।
उनके कहने के लिए ये बात बड़ी साबित हो रही थी कि उन्होंने जो गन्ना किसान हैं, जो महिलाएं हैं, उनके लिए जो प्रोग्राम है, उन्होंने कहा कि हमने पूरी तरह से रोड मैप तैयार कर दिया है और पूरी तरह से तैयार हैं। क्योंकि उन्होंने कहा जो जनता बैठी थी, जो सैलाब था, उन्होंने कहा कि अब की बार तीसरी बार भी हम आएंगे और हमारा पूरा रोड मैप तैयार है। इसलिए खुद को विकास करने के लिए, महिलाओं का विकास के लिए और विश्व में भारत को तीसरी शक्ति बनाने के लिए आप ज़रूर एनडीए और भारतीय जनता पार्टी को वोट करें और हमारा साथ दें। चर्चा हमारी आगे भी जारी रहेगी दोस्तों, तब तक धन्यवाद। हमसे आग्रह कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।